नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सबका पुनः एक बार फिर से स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि हाइड्रोजन का भंडारण, मतलब इसको कैसे स्टोर किया जाएगा। आज के इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे। जी हाँ दोस्तों, मैंने पिछली वीडियो में आपको बता चुका है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के गुण, भौतिक गुण, रासायनिक गुण, ठीक है, ये सब मैंने आपको पढ़ा चुका है, जिसमें हाइड्रोजन का क्षार धातु से समानता है और असमानता है, हीलियम से समानता है, ठीक है। तो ये सब आपको मैं पढ़ा चुका हूँ, फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टी, ठीक है। तो आपको अगर वो वीडियो देखना है तो इस वीडियो के एंड में एक प्लेलिस्ट आएगा हाइड्रोजन के नाम से, वहाँ से आप देख सकते हैं। अदरवाइज मेरे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहाँ से भी जा सकते हैं। तो दोस्तों अब आते हैं अपने टॉपिक पे। टॉपिक क्या है कि हाइड्रोजन का भंडारण, मतलब हाइड्रोजन को स्टोर कैसे करेंगे, क्योंकि हाइड्रोजन होता है एक गैस, गैस को हम कहीं स्टोर नहीं कर सकते क्योंकि वो खुद ही उड़ जाएगा, ठीक है। तो उसको गैस को स्टोर करने के लिए कुछ अलग सी तकनीकें, कुछ अलग सी विधियां है जैस जिसको हम यूज करके किस इसको हाइड्रोजन का भंडारण कर सकते हैं, ठीक है। तो आप सभी को पता है कि यह हाइड्रोजन जो है एक ज्वलनशील गैस है, ठीक है। तो अब हाइड्रोजन का भंडारण हम किस किस वे में करेंगे, ठीक है। तो पहला है द्रव के रूप में, मतलब द्रव के रूप में हाइड्रोजन का भंडारण करते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या बोल रहा है कि हाइड्रोजन गैस को द्रव में परिवर्तित करके, अब द्रव में इसको कैसे परिवर्तित करेंगे, किसी टैंक में हाइड्रोजन गैस को भर देंगे, उसके बाद उसको प्रेशर देंगे तो प्रेशराइज होके वो किस में आ जाएगा, द्रव में, ठीक है। तो परिवर्तित करके द्रव हाइड्रोजनों हाइड्रोजन को नलियों और टंकियों द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरित करना आसान है, ठीक है। मतलब क्या बोल रहा है कि हाइड्रोजन गैस को एकदम प्रेशराइज कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद हाइड्रोजन की नली में उसको भर दीजिए, या फिर हाइड्रोजन को उस प्रेशराइज करने के बाद हाइड्रोजन को नली में या टंकी में भरकर एक से दूसरे स्थान तक आप ले जा सकते हैं, यानी कि स्थानांतरित कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा देखिए, दूसरा क्या बोल रहा है कि किसी धातु या मिश्र धातु में अवशोषित कराकर, मतलब किसी धातु में या फिर मिश्र धातु में इसको अवशोषित करा दीजिए। तो क्या बोल रहा है कि H2 gas को कुछ धातुओं या मिश्र धातुओं में अवशोषित कराकर धातु के हाइड्राइड एम जैसे M G, M G H two, T I T I H two etcetera के रूप में परिवर्तित कर दिया जाता है। हाइड्राइड को थोड़ा गर्म कर देने से ही जो H2 gas होता है वो बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो दूसरा क्या बोल रहा है कि किसी धातु या मिश्र धातु में अवशोषित करा देंगे, ठीक है। मतलब कैसे, तो H2 gas को कुछ धातु में अवशोषित करा देते हैं, ठीक है, जिसे ये धातु का हाइड्राइड लगने लगता है, ठीक है।
उसके बाद आप कहीं लेके आ जा सकते हैं, ठीक है। और ये हाइड्रोजन को थोड़ा सा गर्म कर देते हैं तो एच टू गैस बाहर निकल जाता है। तो इस प्रकार इसका भंडारण किया जाता है। तीसरा क्या है कि कार्बन नैनो ट्यूब से, ठीक है। देखिए क्या बोला कि कार्बन नैनो ट्यूब पर्याप्त मात्रा में एच टू अवशोषित कर सकती है, मतलब जितना उसको जरूरत हो वो अवशोषित कर लेगी, ठीक है। अतः कार्बन नैनो ट्यूब में एच टू को अवशोषित कराकर ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। ये बोल क्या रहा है एक बार फिर से पढ़ लीजिए कि कार्बन नैनो ट्यूब पर्याप्त मात्रा में एच टू अवशोषित कर सकती है, ठीक है। अतः कार्बन नैनो ट्यूब में एच टू को अवशोषित कराकर ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, मतलब आप ईंधन के रूप में किसी भी फील्ड में इस्तेमाल कीजिए। तो मैं आपको एक बार फिर से याद दिला दूं कि हम लोग पढ़ रहे हैं हाइड्रोजन का भंडारण, मतलब हाइड्रोजन का स्टोरेज कैसे रहेगा, ठीक है। जैसे पहला है द्रव के रूप में, तो हाइड्रोजन गैस को हाइड्रोजन को हाइड्रोजन गैस को द्रव में परिवर्तित कर देंगे और उसको जहाँ ले जाना है आप ले जा सकते हैं। दूसरा है हाइड्रोजन गैस को जो मिश्र धातु में अवशोषित करा देंगे, उसके बाद आप जहाँ उसको ट्रेवल कर सकते हैं लेके जाइए। उसके बाद आपको हाइड्रोजन अलग करना है तो आप थोड़ा सा उसको गर्म कर दिया हाइड्राइड को, वो हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाएगा। तीसरा क्या है कार्बन नैनो ट्यूब से, तो कार्बन नैनो ट्यूब जो होता है पर्याप्त मात्रा में हाइड्रोजन गैस को अवशोषित कर लेता है, ठीक है। अतः कार्बन नैनो ट्यूब में एच टू को अवशोषित कराकर ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। तो दोस्तों I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हाइड्रोजन का भंडारण करते कैसे हैं और करेंगे कैसे। तो दोस्तों अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि सभी नए अपडेट आपको मिलता रहे और आप रेगुलर स्टडी करते रहें। Thank you.